तो नमस्कार सारे वीवर्स से और जुड़ गए हैं इस लाइव मैच में आस्ट्रेलिया वर्सेज साथ अफरीका का ICC Women's T20 World Cup का फाइनल मुकाबला जहां पर defending champion जो है Australia फाइनल पाइनल पर पहुंच चुकी है साथ साथ मगरबाद की जाए तो home team South Africa है साथ अफरीका में टोन्ट केला जा रहा है और home team South Africa भी पहली बार Women's World Cup में पहुंची है अब देखना होगा किस तरीके से ये मुकाबला रहता है आप सभी का स्वागत करेंगे अपने इस YouTube चानल पर क्रिकेट लाइफ हिंदी पर लाइफ हिंदी कमेंटरी जह है क्रिकेट लाइफ हिंदी पर स्टार्ट हो चुकी है लाइक करिए सबस्काइब करिए इंजॉय करिए इस मुकाबले को बात करें ऑस्टेलिया की तो पिछली बार की चैंपिन टीम है और इस सीजन भी इस टूर्णमेंट के अंदर चैंपिन की तरह खेली है एक भी मुकाबला जो है ऑस्टेलियन टीम ने यहाँ पर हारा नहीं है अगर बात कीज़ें सात오गी शुरुवात पहले मुकाबल में श्रलंका से हारे थे, उसके बाद अपने ही गृूप के अंदर और औस्टेलिया से हारे थे और कहीं ने कहीं यहां पर भारी पढ़ते नदर आ रहे हो आप देखते हैं कौन से टीम यहां पर जीरते नदर आती है में यहां वह इस थारी लेगा जीरो परसंट चांसें से बारिश होने के अगर बात की जाए इस ग्राउंड के निव लैंड की तो पिछ काफी अच्छी लगर आ रही है बलेबाजी के लिए यहाँ पर दोनों से फानल मुकाबले जो है इसी ग्राउंड के अंदर खेले जा रहे हैं और फानल मुकाबला भी इसी ग्राउंड के अंदर है तो यहाँ पर काफी अच्छे खासे रहल्स जो है वो बंते हो नजर आएंगे इस पिछ के उपर अगर बात की जाए तो मौसन भी काफी अच्छ तक महरबान है और धूब जो है चालिस ओर खेल जो है वो देखने हो मिल जाएगा तो यह है मौसम का सूर्तिहाल जहां पर चौबिश देशन और चाट डिग्री सलसेश टेंपरेचर है साइमी फाइनल दोनों मुकाबले इसी ग्राउंड पर खेले गए थे टीम को जीत दिलाकर ट्रॉफी जो है अपने नाम कर पाएंगे तो यह मौसम का सूर्तिहाल यहां पर आप से लोग लाइक करके सब्सक्राइब कर दिए चानल को और साथ आप से लोग जुड़ जाएगा सेट बैट के साथ लिंक है डिस्क्रिप्शन में लैच्छ पिन कर द लिंक को क्लिक करेंगा सभी जाएगा साइन आप के यूजर नेंब पास्वर मॉबाइल नंबर डालिएगा आपकी आईडी जी है वो क्रेट हो जाएगा उसके बाद आप डिपोईट कर सकते हैं गुगल पर फोन पर पेटियम से आप यहां पर डिपोईट कर सकते हैं अब जिमम बैट से 10 रुपे और मिनमी डिपोईट जी है 500 रुपे का है सेट बेट के साथ एक और आफ़र आपको मिल रहा है आज ही अगर आप पर रिजिट करते हैं आईडी करेट करते हैं तो आपके पास एक चांस रहेगा कि आप आईपियल मैचिस की टिकेट जीतने का जी आ अपको पता ही आइपियल मैचिस की आप अपको टिकेट का एक ओफर मिल रहा है जहांपर आप प्रइश्ट करते हैं, आईडी करेट करते हैं और सासत में डिपोईट करते हैं तो आपके पास एक चांस रहेगा कि आप आईपियल मैचिस जो है वो लाइफ जाके स्टेडियम में देखें उसके लिए टिकेट जह है और वो फ्री आपको मिल रही है तो जाइए खेली और जीतिया सैट्बेट के साथ लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचर में पेन कर दिया है बात की जाए अगर मुकाबले की तो यहां पर जो है मैं बताना चाहूंगा ऑस्ट्रिया को जिए पहले बल्यबाजी करने लिया आपनए अपना पैला से यहां पर नहीं चीग पर्वेश किया अगर कहींने भार्द थीम नने भी बताए कि यहां पर थोड़ी बहुत कम्जोरी उन स्वाइन भाजिक, तो आप अच्छा खासा रन्चेस के सकते नीं सविजिया की Jagard अप्र यहां पर साउथ सैंधान सिखर घीटा है यहां पर 129 विक्राइफ Star 124 विक्रेंद गतल्र समिंधी गुंढ़न्ग विरगत 2 बेभीॉन से साउथ अफरीका ने दूसरा संफानल में काला जीता है यहाँ पर बता देगी यह पिछ कहीं न कहीं अनकूल लग रही है पिछ काफी बहतर लग रही है दोनों मुकाबले अगर आप देखेंगे तो दोनों मुकाबले के अंदर तीन सो तीन सो रंग भने हैं चालिस ओवर के अंदर तो मेरे इसाब से आज के इस मुकाबले में भी अच्छी खासी बल्लेबाजी देखने मिलेगी उमीद नहीं थी साथवरीका जो है वो पहुच पाएगा जिस तरीके सिंग के शुरुवाती पहला मुकाबला ही कहीं न कहीं स्रिलंगा के खिलाफ हार गए थे उसों लग रहा था कि शायद ग्रूप में कौलिफाइर नहीं कर पाएंगे उस्टेलियन टीम कहीं न कहीं डिफेंडिंग चैंपियन थी और कहीं न कहीं इस वर्ल्लकॉप को जीतने के लिए मगर साथवरीके के पास होम कंडिशन का एडवांटेज है क्राउड सपोर्ट है और कहीं न कहीं टीम बैलेंस नदर आ रही है पिछले मुकाबले में तेज गेंद बाजी भी काफी बढ़े आ थी चाहिए वो शबना में स्माइल हो अब उंगा खाखा हो बल्ले बाजी भी काफी अच्छी नदर आई है लाग उलवडाट हो चाहिए टैजमिन बिर्ष जहाए वो अजब़नस बल्ले बाजी करते नदर आ है आज कि से देखना होगा आज किसका बला बोलता है पिछले मुकाबले में सर्थानल मुकाबले मैग लैनिंग त्वान हो चाहिए यगए यदा न किस तरीके से बल्ले बाजी करता है इतुम देखना करना चाहेंगे इस पिछ के उपर बात करते हैं दो टीमों के हैट टीमों के हैट टीमों की भाई किस तरीके से दो टीमों का पर देखेंगे तो हैट टू एट प्रदेशन में आपके सामने हैं यहाँ पर ऑस्टेलिया वर्थे सोतरे का बीच में 30-20 मुकाबले होएं और 6-6 ऐस्टेलिया ने जीते हैं जी से अुस्टेलिया डॉमिनेट कर रही है वुमन क्रीकेत गसे पेढाना और कैसे अध्या कोदियर कर देखे तो घ्र इंखें तो ओस्टेलिया का पला हमेशा जो है बारि नदर आता है तो ऑस्टेलिया की टीम यहाँ पर मजबूत नदारीय च् ध्यान रखिएगा ग्रूप A के अंदर को ये ऑस्टेलिया और साथ अफ्रीका को हाल मिली थे तो साथ अफ्रीका के लिए आसान नहीं होगा ये फाइनल मुकाबला क्योंकि एक वर्ल्ड जाइन टीम सा ऑस्टेलियन टीम इनको हराना है तो आपको इन से बहतर क्रिक्ट खेलन होगा अपना 100 नहीं 200 परशन देना होगा अगर ट्रॉफी को जीतना है तो ऑस्टेलिया यहां पर आप जो है अपने नर्व सो कंट्रोल रखेंगे उनको पता है उनको एक्स्पीरेंस है किस तरीके से फानल मुकाबला खेलना है पिछले बार भी चैंपिन थी और इस बार भ इस मुकाबले के अंदर तो है ट्रेट में पलर जो है वह भारी है उस्ट्रेलिया का 6 मुकाबले जीते हैं और शून ने जीत मिली है यहां पर साथ अफड़ीकर की टीम को अगर बात की जाए तो आप ऑस्ट्रेलिया बिलकुल टॉमिनेट कर रहे हैस टूनमेन के अंदर अन कदम रख़ात पांच मुकाबले के अंदर खेले हैं और पांचों के पांचों यहां पर जीत नजरा है साथ-फीरिका भी कहीं नजरा रही है कि एक स्ट्रॉंग टीम है एंग्लाइड की टीम काफी मजबूती से इस टूर्णमेंट के अंदर खेल रही थी और कहीं नहीं से उनसे बहतर खेल दिखाया और उस मुकाबले को चीत कर आप फाइल में प्रवेश किया है अपने होम ग्राउंड के अंदर अपकिस तरीके से प् गया यहां पर रीशन प्रफॉर्मेंस की बात और हैट टू हैड की बात दोनों टीम है तो यहां पर उस्टेलियन टीम जहें वह डॉमिनेट करती है चाहें वह कोई भी टीम हो इंडिया हो इंग्लाइंड हो सब टीमों से बहतर क्रिकेट जो है वह खेलती और च्छा बैटि बाजी भी काफी अच्छी है मगर साउत अफीकर के पास एक अच्छी बात है कि इनके जो खिलाडी फॉर्म में नहीं थे टूर्मेंट के शुरूवात में वह सारे खिलाडी जो है फॉर्म मैना शुरू हो गया है चाहे आपका हो यहां पर बल्लेबाजी में टर्मिन करते हैं यहां पर पिछ रिपोर्ट किजिए पिछ किस तरीके से बिहेव कर रही है लगातार यहां पर दो समीफानल मुकाबले होए और बल्लेबाजी के लिए निकूल लगी है पिछ यहां पर स्पिनर गेंद बाजो को काफी मदद करती है यह पिछ इस ग्राउंड के पर जो पहले पहली दिंग का एवरेश को सो बावन रन है और निव लेंड के टाउन के उपर जो है जोड़े जादा वे की शटकाते नदर आते हैं मगर पिछले मुकाबले में तेज गेंद बाजों ने साथरुकर तेज गेंद बाजों ने मैच को निकाला था और अपने टीम क है मुकाबले जीत चुकी यहां पर तोफ लीत कर पहले बलrement बर्ल बाजि आगेंगे यहां पर और एक बड़ा स्कूर शेट प्लस सटेम के उपर और आपके पास आपशछी गेंद बाजी हता में स्मायल है मर्दम कैप है साथ में मलाभा जैसे इस्पिनर गेंदबाजा है गेंदबाजी साथ जीदके की एक मजबूत पक्ष्य अच्छी गेंद बाजी है और पर देखना होगा क्या टॉस जीत कर एक बड़ा स्कोर जिस तरीके से इंगलेंड की खड़ा किया था क्या अगर ऑस्ट्रेलिया के पास नंबर आठ तक बलेबाजी यह नंबर आठ तक बैटिंग ओडर रहता है उस्ट्रेलिया का यहां पर पिछ कहीं न कहीं है इस्पनर गें लेकर चलू क्या अलेसिस रहते हैं स्पिछ कर पर देख लिजीगा यहांपर पिछले ग्यारह मुकाबले यहां पर हुए हैं पहले बल्लेबाजी करने वाले टीम पच-पन्ट परसंट मैशी जीती है और चेर्ज करने वाली टीम जूह हो गलेख सी adolescents को 5ocol 양च यह काहीं अग ऑगर अगर देखा जाए तो श्मिनर गेंदबाज जा हैं तो काफी अत्ता की विड़ेट चटकाते वे नजर आये हैं धर तेज गेंदबाज़्ों को भी यहांपर विकट मिलते हैं नजर आई हैं तो यहां पर आसान नहीं होगी ये pitch कहीं ने कहीं बल्लेबाजी के लिए तो काफी अनकूल ये pitch अगर अगर आप कप्तान उक पतान ढूंड रहे हैं तो आप यहां पर बल्लेबाजों सच जा सकते हैं यहां पर अगर देखा जाए तो पिछले कुछ मुकाबलों के अंदर यहां पर तेज गेंबाज पर शटकाते हैं नजर आए हैं तो देखेंगे तो इहां पर शटका रहे हैं तेज गेंबाज जहें हो 34 परशन विक्टरी चटका रहेंए तेज गेंबाज यहां पर तेज गेंबाज हैं वह काफियत तक नहराने इसलिए मैं आपको कह रहा हूं कि आज सुन गेंबाज डो था नोर णै अर लान पर ओवगaya गेंदबाजी करम जो है वो फैंटेजी टीम के अंदर काफी मजबूत हो जाएगा प्लेयर के बारे में बताऊंगा जब डिटेल बताऊंगा तो मैं आपको बताऊंगा को कौन-कोन से खिलाडी आप में टीम के अंदर रख सकते हैं पेस वर्सिस स्पिन में वैसे स्पिन का प अगर मैं बात करूं साथ अफरीका की साथ अफरीका भी पिशे दस मुकाबलों के अंदर अपने साथ मुकाबले जीता है इन 70% विनिंग परसंटेज के अंदर दो बड़ी टीम हैं जिनको उन्होंने हराया है एक इंडियन टीम जो की ट्राइस सीरिस के फानल में जो हराया तो साथ अफरीका ने और सगरबात की जाए तो इसमें इंगलेंड का नाम भी जोड़ लिजे कि साथ अफरीका ने हराया ह इस मुकाबले को जी सकता है तो यहाँ पर अस्ट्रेलिया जो है लागए तर दस मेचिस तें दसों में जी चुकी और अफरीगेंज जहें इसमें परसंटेज यहांदो तरजमी के ओपर ट्राइस सिरीज के फानल भी भारत जैसे बड़ी टीम को सब्सक्राइब कर ने हराया था तो कहीं ने कहीं यहां पर टीम के पास मौका है मगर पहली बार पहुचे हैं पहली बार पहुच कर ही क्या सबने टीम को जिता पाएंगे वह देखने लिए बात पिछली बार की चेंपिएंट टीम है और इस बार भी डिफेंडिंग चेंपिएंट फवार्न पहुचे हैं और और सफाफ़ीका के लिए 9% लोग कह रहेए कि शायद इस बार इस बार चैंपिएंट जो है वह दूसरा बनेगा शायद रोसक पता स्था साउथ आर टीम हो का दिया है उस लिंक को क्लिक करके ID क्रेट करिए मिनिमम बैट से 10 रुपे है मिनमम डिपोईट जो है सिर्फ 500 रुपे का है आप पर और पहले डिपोईट करने पर आपको 100% का बोनस मिल रहा है पांसो डिपोईट करेंगे तो 500 का एक्स्ट्रा बोनस मिलेगा आपको जितना भी आप डिपोईट करते हैं उतने का ही अमाउंट आपको एक्स्ट्रा बोनस मिलता हो नजर आएगा तो जाइए खेलिए और जीते सेट्बेट के साथ ध्यान रखिएगा हमारे लिंक के थूर जॉइन करेंगे तभी आप बोनस प्राउत कर पाएंगे इसलिए हमारे लिंक के जॉइन करिएगा लिंक है डिस्क्रिप्शन में लाइचर बोन पर इन कर दी है उस लिंक को क्लिक करिएगा उसके बाद जाईएगा सीधा सेट्बेट के पेच पे साइन अप के ओप्शन को क्लिक करिएगा यूजर ने पास्टोर मॉबाइल नमर में डालिएगा आपकी सबाँ सबसक्रिण लाइचर पिन कर दिया है उस लिंक को क्लिक करके आईडी करिए खेलिये और जीतिये सेट्बैट साथ यहां पर चलते हैं शराथ टीम के तरफ जलते हैं जिराेप math काम्बिनेशन के तरफ देखते हैं आज के इस मुकाबले के अंदर कौन सी टीम जो है वो किस तरीके से यहां पर खेलते नदर आती है लाइक करिएगा आप से लो सब्सक्राइब कर दीजे चैनल को चुड़ रही है हमार साथ लाइफ हिंदी कामेंटरी में क्रिकेट लाइफ हिंदी के साथ यहां पर चेंज है वो देखने को नहीं मिलना चाहिए यहां पर बस प्लेइंग ना उनकी तरफ चल रहे हैं उससे पहले आप सब लोग जुड़ जाएगा सब्सक्राइब कर दीजेगा लाइक कर दीजेगा इंजॉय करिएगा इस मुकाबले को मुकाबला जो है और वो काफी बहतर प्रदर्शन जो है वो अस्टेलिया का रहेगा मकर सब्सक्राइब एक मौका है कि अपने होम ग्राउंड में सब्सक्राइब करने के चलते हैं प्लेइंग की तरफ चलिए यहां पर सबसे बात करते हैं सब्सक्राइब कर दो मुकाबलों से जहां पर तैजमिल ब्रिट्स साथ अफरीका की टीम काफी अच्छी नज़रा रही है बैलेंस अनज़र रही है बाग्मेदेश के खिळाब 10 विकिट्स मैस जीते थे उसके इंग्लैट के खिलाफ चे रहन से मुकाबले के अंदर जीते हैं पहले बद्लेबाजी की बात करते हैं पहले बासी काफी बढ़ि और उसके बाद पिछले दो मुकाबले में बांगलदेश के खिलाब चपन गेंद में सेसे सेस्रंस बनाये थे और इंग्लाइन के खिलाब भी 44 गेंद में 53 पारी खेले थे इनको टीम में रखना मत भूलेगा experience खिलाडी है अगर साथरी को कोई मैच को जीतना है तो लौरा उलवराट का चलना बहुत दरूरी है कि लौरा उलवराट जो है एक बड़ी पारी खेलती है और अपर टीम का स्कोर जो है वो आगे लेके जाती है तो यहाँ पर अपर टीम के अंदर लौरा उलवराट को आप र जो है इनके भी खराब गए थे यहाँ पर अगर देखा जाए शुरुवात के जो दो मुकाबले आपकर दो मुकाबले जो है वो काफी खराब गए थे मगर उसके बाद ऑस्टेलिया के खिलाफ ही 36 गेनों 45 रन की पारी खिली थी इनहीं की पारी के बदोलत लौराट और अच्छे कासी बल्लेबाजी करते नदर आ रही है तो दोनों बल्लेबाज अच्छे कासी बना रहे हैं तेजिमिन ब्रिट्स ज्यादा खतरनाक नजर आ रही है क्योंके तीन मुकाबलों के अंदर अगर देखा जाए तो कम से कम यह यह 170 प्लस बना चुकी है और लौराब ब श्रुवात से ही स्ट्रगल कर रही है बल्लेबाजी में मगर पिछले मुकाबले में फॉर्म थोड़ा बहुत आया है तेरा गेंदों में 27 सरन की पारी खेली थी यहां पर मर्जम कैप ने तो इनको आप टीम में रख लीजेगा क्योंकि बल्लेबाजी भी है साथरीकर के तर अगली खिराडी है यहां पर सेना लूइस कप्तान है इस टीम की बल्लेबाजी में अगर देखा जाए तो इतना अगली खिलाडी है यहां पर इंकी नमबर पांच की बल्लेबाज चाला टरॉन चाला टरॉन के अगर बात की जाए तो इस टूनमेंट के अंदर अभी तक अभी तक अगर देखा जाए तो बल्लेबाजी मिली ज़रूर है चार मुकाबले में चाहू अनन बना चुकी है स्ट्राइकर जहे एक सो आठ कर रहा है एवरेस सार तेरा कर रहा है मगर इनको टीम में रख लीजेगा एज़ा ओर राउंडर चाला टरॉन जो है वो लेफ्ट ताम और्थरो स्पिन गेंद बाजी भी करती है चार मुकाबले में गेंद बाजी करी है दो विके चटकाएं है ऐसा ओल्राउंडर आप ढूंड रहे हैं साथ तरह से चाहिला टरॉन जो है वो काफी बढ़िया रहेंगी मरजम कैप के बाद इन्हीं के उपर बल्लेबाजी काफे तक निरबर रही कि साथ और राउंडर टीम में खेल रही है ज्यादा गेंद बाजी की नहीं बल्लेबाजी ज्यादा फोकस रहता है अगर यहाँपर कुछ दिक्कत आती है तो नंददी किया है वह काफी अच्छी गेंद बाजी कर सकते हैं यहाँपर साथरुकरन टीम के लिए एक और और आउलर र टीम के अंदर हैं अगली खिलाडी यहां पर अनाके बाउच जो है वह जब बल्लेबाज टीम में खेलती हैं बल्लेबाजी ज्यादा आई नहीं है इस टूनमेंट के अंदर बात की जाए तो एक ही बर बल्लेबाजी करने आई थी वो भी श्रिलंगा के खिलाव और सुनने के स और समझ सकते हैं कि इंदर बाजी जदा ये करती नहीं है जब बल्लेबाजी करने का मौका इतना मिला नहीं है अगली खिलाडी है यहाँ पर सिनालो जाफता सिनालो जाफता पर एक कीवी यही कहानी है कि टॉप ओडर जो है वो इतना अच्छा खेल रहा है कि मिटोरिंकी बल्लेबाजी जो है वो आ नहीं रही है तीन मुकाबलों में अभी तक बल्लेबाजी यह वर्ल्ड करने भी आती हैं प्लस आपके लिए कुछ रन बना सकती है यहाँ पर सिनालो जाफता को टीम में रहने रहने ही दीजिएगा टीम में लेने से अगली खिलाडी के नाम बढ़ते हैं यहाँ पर शबनम इस्माइल एबुंगा खाका जी है दो तेज गेंदबाज इस टीम के य और इस टूनमेंट में फास्टेस बॉल भी वुमन वल्ड कब में शबनम इस्माइल ने डाला है तो एज़त तेज गेंदबाज शबनम इस्माइल को आप टीम में रख सकते हैं पांच मैंच में छे वी की चटका है एकॉनमी भी पांच दसलव साथ दो कर रहा है और डेथ खाका के मगर जिस तरीके से इन्होंने इंग्लैंड के खिलाफ गेंद बाजी करिये जी हां 29 रंदेकर चार विकेश चटकाए थे मैच वीनिंग गेंद बाजी रही थी शबनमें इस्माइल और आप खाका की दोनों मिलकर साथ विकेश चटकाए इंग्लैंड के और यहां प कि लिए ठीज के बाज और अपकेश यहां पर मलाबा को आप टीम में रह सकते हैं अगर मैं बात की जाओंगा बात करूंगा इस मुकाबले के प्र सहाosphेरिका मेंड वूमिनद व के लिए तो यहां पर तेज़ गेंड़ हैं से पास्ट चाह tissue؟ खाकाओ नेनंदिक लार्क हो उसके इक मात स्प्र गेंदबाज है वह निकुलिको मलाबा है तो यह है यहां पर साथ अफ्रीके की प्लेंग लावन आप चलते हैं जरा यहां पर ऑस्ट्रेलिया की प्लेंग लावन के बारे बात करते हैं कि कौन-कौन सिखिलारी उस टीम से हुँ न जियां जैस्ज जोनसन इस्ट्रमेंट के अंदर ज्यादा मुकाबले खेली नहीं थी मगर एक्सपीदेंस खिलाडी हैं लफ ताम और सुस्पिन गेंद बाजी करती हैं और इनको समी फाइनल के लिए इनको टीम में रखा गया अधा टीम में आई थी अब देखना करेंगे आप बैत्मुनी और एली से अहली के बारे में यहाँ अच्छी बल्लेवाजी यहां पर अगर देखा जाए बैत्मुनी की तो बैत्मुनी का यह टूरमेंट अब पिछले 5-4 मुकाबलेशं के अंदर 171 मना चूकी हैं जी हैं चार मुकाबले में बल्लेवाजी यह तो 171 मना चुकी है स्ट्राइक रेट जो है 120 का रहता है और एवरेज जो है 57 का तो बैतमूनी जैसे बल्लेबास को आप बाहर नहीं रहे सकते हैं तो बैतमूनी को आप टीम में रख लीजेगा यहाँ पर अगर बात की जाए अलीसा हीली के तो 171 रन मनाये हैं यहाँ पर इनको आप विकेट कीपर टीम में रख लीजेगा 40 मुकाबले खेले हैं इस टूनमेंट के अंदर एक मुकाबला खेल नहीं पाई थी मगर एवरेज जो है 57 करा है मुलता की आज के इस मुकाबले में काफी रन मनाये हैं इस टूनमेंट के अंदर और 108 का स्ट्राइक रहा था है और 33 का आवरेज रहा है तो यह टॉप ओडर बल्लेबाज खाचकर बैतमूनी और एलिसा हिली दोनों को आप टीम में रख सकते हैं आप अगली खिलाडी हैं कि कफ्तान मैग लैनिंग अगली खिलाडी नमबर चार पर आती है ऐशली गाडनर एशली गाडनर का बल्ला जो है क्या आप उगला था पिछले मुकाबल में 18 गेंदों में 31 रण की पारी खेली है उस्ट्रामेंट के अंदर इंका स्ट्राइक रेट जो है वह काफी बहतर नजर आए 115 का स्ट्राइक रहा है इनका एवरेज जो है थोसा नीची है अगर एशली गाडनर को टीम में रखना न भूल लागा अगर बात की जाएं कि गेंद बाजी की तो गेंद बाजी के अंदर एशली गाडनर ने पाँच मुकाबले खेले है और नौ विकेट चटका चुके है तो ऐसे और राउंडर को आप टीम से बाहर नहीं रह सकते आप एशली गाडनर को तो एशली गाडनर को टीम में आप र एलिसा पैरी के बल्लेवाजी ज्यादा आई रही है काफी अच्छी बल्लेवाजी करते नदर आई हैं तीन मुकाबले खेले हैं तिरपन रन बनाए हैं स्ट्राइक रहा है एवरेस 27 कर रहा है अगर बात की जाए तो यहां पर पांच मुकाबले उन्होंने खेले हैं और तीन चटका हैं जी आई ऐस ऑल्राउंडर टीम के अंदर खेल रही हैं बल्लेवाजी का मुकाव उतना मिल नहीं रहा है क्योंकि टॉप अटर के बल्लेवास काफी अच्छा रन बना रहे हैं मकर गेंदबाजी का योगदान दे रही हैं अगर विकेट जहां चटका नहीं रही है अगर आप एहली साब पहरी पसंद करते हैं तो शायद आप टीम में रख सकते हैं इनको आज ऑल्राउंडर मकर मेरे इसाब से आप एशली गार्णर को आज ऑल्राउंडर टीम में रखना चाहें कि वो विकेट पीड का रही है प्लस बल्ले के साथ रन मिलारा है यहां पर अ दो यही मुकाबलों में इते में at скорology नंबर च्छे करत सब्सप्राइबा में इसाब से टाइला ती में रखीएगा जदा कर नहीं नहीं है इंडिया के खिलाफ इनों ने गेंदबाजी की ज़रूर थी सभी फानल मुकाबले के अंदर 13 लंदिया कोई विकेट नहीं मिला ज्यादा गेंदबाजी मिलने रहे कर ऐसा बल्लेबाज आप टीम में रहे सकते हैं अगली खिलाड़ी है यहां पर ग्रेश सैरिस ग्रेश सैरिस का भी हाल वही है अगर आपके पास इतने सरे बैटिंग बैटिंग ऑप्शन होना तो आप ग्रेश सैरिस को भूली जाएं क्योंकि ग्रेश सैरिस एक ताबरतोल बल्लेबाजी आई है और एक बार नाबाद रही है और दो बार आउट हुए है कुल मिलागे 25 और ग्रेश सैरिस ने अगर ऐक मुकाबले में ग्रेश सैरिस ने स्टरीबेशन है उससे पहले बल्लेबाजी को देखा जाए तो बैथ मूनी है एलीसा हैली है मेगलेनिकन है एश्ली गाडनर है एलीसा पिरी है तैला ऴेगराथ है तो नंबर साथ park river लिए तो इतने निकी बड़ने बालेवार जैदा है तीम नहीं है टीम में रहाएं चाछतर रख लीजिएगा घूएंड से चार मुकाबली के अंदर जॉर्जिया वर्हेम जो है वो कम से कम जो है वो 6 वी के चटका चुके तो जॉर्जिया वर्हेम को आप टीम में रख लीजेगा अगली खिलाडी के अकर बात की जाए तो यहाँ पर है जेज जोनसन जेज जोनसन में अकर बात की जाए तो टूरमेंट के अंदर सिर्फ एक मुकाबला खेला है जियां एक ही मुकाबला खेला है सहीम फानल में सीधा सहीम फानल में खिलाया गया था इनको उस मुकाबले के अं देकर एक विक्री चटका है एंगा पर लेफ्ट आम और डार्सी ब्राउन दो तेज गेंदबाज इस टीम के अगर बात की जाए तो एज़ तेज गेंदबाज आप टीम मेरा चेंगे इनको गेंदबाजि में अगर देखा जाए तो वह पिछले पांच मुकाबलों के अंदर 9 सब्सक्राइब करते हैं उसके लिए आपको खुड डिसाइड करना होगा कि कौन सा तेज गेंद बाज बैटर रहेगा मेरे साब से तो मेगें शुट रहेंगे अगली तेज गेंद बाज है डार्शी ब्राउन डार्शी ब्राउन के अगर बात की जाए तो इस टूनमेंट के यहां पर बहुत लड़ाई होने लिए बड़ा माथा पच्ची होने वाली कि किस केंद बाज को आप रख सकते हैं टीम के अंदर कौन से तेज गेंद बाज आप रख सकते हैं मगर मेगन शुट और डार्शी ब्राउन दोनों ने जहां गेंद बाजी स्टूनमेंट के अदर काफी अच्छी करिए तो यह हो सकती है उस्टेलिया की प्लेंग लावन वैत मूनी एलीसा हीली मेग लैनिंग और साथ मैं एलीसा पैरी टैला मेगराथ एशली गार्डनर ग्रेस एरिस जोर्जिया वोम जैस जोनसन मेगन शुट और डार्सी ब्राउन जो हैं इस ट्रीम में खेल सकते हैं आप सो लोग स्ट्रीम को लाई कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा चलते हैं ज़रा टॉस की तरफ लाइक करके सब्सक्राइब करिए इन्जोई करिए इस मुकाबले को पहले बल्ले बाजी करने निनल लिया तो यहां पर जो भी टीम यहां पर टॉस जीती है अमोमन बल्ले बाजी करने निनल लिया और बल्ले बाजी करने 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 क पिसली बार जब वल्ड कप हुआ था तो जीती थी तीम आज भी फानल के अंदर है उनके सामने उनके सामने होगी साथ अफ्रीका जो की पहली बार मुकाबले में आई है यहां पर और टॉस हो चुका है इस मुकाबले में टॉस जीता है और पहले बले बाजी करने निनने अजे रहें आज कोई भी चेंजिस नहीं किये गयाँ यहां पर हो इस टीम के साथ उत्रेंगे और शेम टीम के साथ बलेबाजी कर जाहेंके यह आप तरीकस टीम की जोड़ी रहेगी अब पैत्मोनी आरीस हैं यहां बता दें आपको कि इस टीम की प्लेंग ए सप्लैंग उन प्रिकार रहेगी बैनी ऐलिसा हीली जो है मख़ू करेंगी नंबर टीन पर मैगल अनिंग जो है वो खेलते नदर आएंगे तो ऑस्टेलियान टीम जह है वह अनचेंज है बिल्कुल कोई भी टीम जह है प्लेयर जह हो बदला रहीं और सेम टीम के साथ जहें खेंटाहें तोस जीता है झाल को टीम एक बार फिर से सुन लीजेगा उस्टेलिया के तो तीम में होंगी बैत मूनी एलीसा हिली ओपन करेंगी नमबर तीन पर होंगी मेग लैनिंग नमबर चार पर होंगी ऐशली गार्डनर एशली गार्डनर को टीम में रखना मद बूलिएगा बड़ी आ ओल राउंडर है इस्पिन गेन बाजी करती हैं प्लस बल्ले के साथ भी ताबर थोड़ बल्ले बाजी करते जाती हैं नमबर चार पर पांच पर होंगी यहां पर अलीसा पैरी नमबर चे टाइला मेगराथ नमबर साथ पर ग्रेस एडिस नमबर आट पर जॉर्जिया वरहम नमबर नौ पर जैस जोनसन नमबर दस पर मेगन शूट और नमबर ग्यारा पर डार्सी ब्राउन जो है वो खेलते नदर आएंगी यहां पर तो देखते हैं आज मुकाबला जो है वो किस तरीके से रहता है यहां मुकाबला जो है वो काफी बढ़न चीए गया है कोशिश ऑस्टेलिया की यही है कि बड़ा स्कोर खड़ा किये जाए पर से दो समीफानल मुकाबले इसी ग्राउंड के ऊपर खेले गए थे और यहां पर पहले बल्लेबाजी करते यह टीम जीती थी जैसे बरताया था मैंने आज के इस मुकाबले के अंदर किस तरीके से खेला होता है हैड-to-head में पलणा भारी जरूर है उस्टेलिया का च्छे बार खेले हैं आपस में और चे के च्छे मुकाबले जो है वो ऑस्टेलियान टीम जीतने राती तो ऑस्टेलिया की टीम आपके स्किंग के सामने है कोई भी खिलाड़ी याज चेंज नहीं किया है सेम प्लेइंग नंबर चार पे अश्ली गारड़नर नंबर पाच पे अलिसा पर छे पर टैला मेंगराथ नंबर साथ पे ग्रेसहर इस नंबर आठ जोर्जिया वरहम नंबर नौ पे जेस्ट जॉननसन नंबर दस पे मेंगें शूट नंबर ग्यारख पे डारसी ब्राउन जय है वो खिलते नज़र आएंगे पिछ कहीं न कहीं बल्लेबाजी के लिए काफी अनुकूल रहेगी यहां पर काफी रंस वह बंते भी नज़र आए हैं अब चलते हैं साउथ अफ्रीका के तरफ जियां साउथ अफ्रीका की टीम भी अंचेंज है यहां पर सेम प्लेंग 11 के साथ उतरना चाह करती मगर यहां पर किसमत जो है वो और स्टेलिया के साथ नज़र आई यहां पर सिक्का जो उचला और स्टेलें टॉस जीद कर पहले बल्लेबाजी करने नहीं लिया सवत्रीका की टीम में यहां पर ओपनिंग जोड़ी रहेंगी तैजमिन ब्रिट्स और लॉरा वुलॉड यहां पर नंबर चार पर यहां पर नंबर पांच पर चाहला टरॉन नंबर च्छे पर नंडव यहां पर अनुकलिको मलाबा जो हैं वो इस टीम के अंदर देखने को मिल रही है तो यह है सेम प्लेंग इलावन यहां पर सौथ अफरीका की साथ अफरीका ने भी आज कोई चेंज नहीं किया है, प्लेइंग 11 में और बिल्कुल सेम टीम जी आ, अपने मीनिंग कॉम्बिनेशन के साथ कोई भी छेड़चार जो है, वो करते नदर नहीं आई है, सना लुईस आप देखना होगा आज के इस मुकाबले में, क्या साथ अफ पाबले को जीत कर, ट्रॉफी जो है, वो अपने नाम कर सकते कि, साथ अफरीका जो है, वो अपने होम ग्राउंड के अंदर खेल रही है, वो साथ अफरीका मिलेगा जरूर मगर यहां पर और ऑस्टेलिया जो है, वर्ल्ड चैंपेर है, रैंकिंग के अगर बात किया, टी-20 रैंकिंग के अंदर भी नंबर वन की पोजिशन पर रखती है, और श्रीलियन टीम और श्रीलियन टीम का यह सफर इस टूनमेंट में काफी बढ़िया रहा है, अनबीटन रही है, पांच मुकाबले खेले हैं, पांच जीते हैं, साथ अफरीका का यहां पर फिसले पांच सिनालो जाफता विकट कीपर हैं इस टीम में, शबना इसमाइल, एबिंगा खाखा, नुकलिको, मलाबा जो हैं वो इस टीम के अंदर है, तो यह होगी दोनों टीमों की प्लेइन आवन आज कोई भी चेंज जी हां, कोई भी चेंज है, वो नहीं किया गया है दोनों टीमों म इस टूनमेंट की और एक और बार ऐस्टेलिया जो है, टे-टुन्टी वर्ल्ड कप को जीतेगी या फिर इस बार हमें जो है, एक नई टीम जिया, नई टीम विनर बंतर नजराएगी साथ अफरीका, जो कि पहली बार फानल मुकाबले में पहुची और काफी बढ़ी आ, का पानल मुकाबले में और उस्टेलिया को हराने की पूरी कोशिश करेंगा और ट्रॉफी जो है, वो अपने नाम करेंगा, तो क्या सनलुइस का जो स्टेटमेंट है, वो सही है, क्या या कर पाएंगी, सनलुइस वो देखना होगा, यहाँ पर कप्तानी तो अच्छी करिए, स स्टेलिया ने पहले बल्लेबाजी करने ने लिया, तो यहाँ पर एलीसा हीली और बैत मुनी जो है, वो ओपन करते नदर आएंगी, और आपको पता ही है, कि ताबरतोर बल्लेबाजी करना पसंद करती है, दोनों बल्लेबाज अब देखना होगा, आज के इस मुकाबले में खेला होबे या पेला होबे और समय बताएगा, मगर मुकाबला जो है, वो काफी बढ़िया रहने के उमीद रही है, जोले लाइक करिए आप सो लोग सब्सक्राइब कर दीए चैनल को और जुड़ जाईए का हमार साथ इस मुकाबले के अंदर, क्योंकि भारत समय उनसार सा और पहले बलेबासी करने का निदा लिया, और ऑस्टेलिया जो है, और जो है और देखा जाए दो सभी फानल मुकाबले इसी ग्राउड के ऊपर खेले गई है, और दोनों बार टोटोर डिफेंड हुआ है, तो क्या फानल मुकाबले में साथ अव्रिका ये कमाल कर सकती है, देखिए कहीने कहीं सवतर के पास एडवांटेज जरूर है, होम टीम है, क्राउड सपोर्ट रहेगा, पिछ को जानती है किस तरीके से ये पिछ बहेव कर रही है, यहाँ पर काफी क्रिकेट जो है वो खेले हैं, क्या आज के इस मुकाबले के अंदर पूरा एक्स्पीरेंस जो है वो जोग पाएगी सवतर के टीम क्या देखना होगा, गेंदबाजी जो है वो काफी मजबूत नदर आ रही है, सवतर दिखे कि इसमें समाइल है, अब उंगा खाखा इस टीम के अंदर है, मर्जम कैप हैं साथ में, निकलिको मलाबा इस टीम के अंदर जो है वो लेफ गेंदबाज और दो और राउंडर या अब कर दो और राउंडर गेंदबाज प्लाले बाज एशली गाड़नर को और टीम के तरफ से आप मर्जम कैप को आप रह सकते हैं, तेज गेंदबाजी के लिए शबनमी स्माइल मेगन शुट और अब उंगा खाका जैंवो काफी अ एवरेज जो है वो अगर मैं बात करूं तो टॉप थ्री बल्लेबाज ऑस्ट्रेलिया के चाहिए वो एलिसा हीली हो बैथ मूनी हो या फिर मैग लैनिंगन हो तीनों का जो एवरेज है वो 50 से उपर है इस टूरेमेंड के अंदर तो इन तीनों बल्लेबाज को आप टीम में रह सकते हैं यहां पर तो इस टीम में बल्लेबाजी के लिए अलिसा हीली काफी बहतर चॉइस रहेंगी अगर बात की जाए तो यहां पर बैथ मूनी को भी आप टीम में रह सकते हैं साथ में मैग लैनिंग है लॉरा वुलवार्ट है तर्मिन बिट्स टीम के अंदर है और कि भूमिका में आपके लिए ऐशली गाडनर मर्जम कैब जो है नजरा सती है गेंदबाजी के लिए जी आंगेंदबाजी के लिए अगर बात की जाए तो गेंदबाजी के लिए आप यहां पर जो है वह रख सकते हैं मैगें शूट शबनाविस्माइल और निकलो मलाबा सा बड़े मैच में प्रदशन करते नजरा आता है टीम बिल्कुल सेम है दों टीमों ने आज कोई भी चेंजिस नहीं की है सेम विनिंग कॉमिनेशन के साथ उतरेंगे यहां पर दोनों टीम है आज तो उससे पहले आप सो लोग स्ट्रीम को लाइक करके चनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा मुकाबला शुरू होने का जो समय है वो साड़े छे बजे है भारते समय उसार चौथा मिनिट के बाद मैच शुरू होगा और टॉस को जीता है और आस्ट्रेलिया ने टॉस जीत कर पहले जो है वो बल्लेबाजी करने का निंदने लिया है कि यह निंदने सह मुकाबले को मुकाबला काफी देर में अभी कुछी देर में शुरू होने वाला है चलते हैं फिर से प्लेंग नाउन जो है वह क्या कॉम्बिनेशन रहेगा ऑस्ट्रेलिया का बैटिंग ओडर मैं पहले बताऊंगा क्योंकि ऑस्ट्रेलिया पहले बल्ले वाजी कर रही है तो से नमबर चार पे आती है एसली जारी नमबर पांच पे आती है इस परती है उसके बाद पर इस प्रकार वॉपनी जोडी लॉरा वू डॉरत और तजमें ब्रीड्स पिसले मुकाबले में इन दोनों बल्लेबाजों वो काफी बहतर फौर्म में एक खास कर Tegman Britos काफी अच्छे काफी रंस बना चुके हैं स्टोनेंट के अंदर और अगर मैं बात करूं सफल बल्लेबास की तीम में तो तेजमिन ब्रिट्स जह हैं वो काफी हद तक अच्छी बल्ले बाजी करें और काफी रंस बटो रहे हैं तो इनको टीम में रखना मत बुलिएगा लॉरा वुलाट को भी टीम में आप रख सकते हैं साथ पर यहाँ पर तीन नमबर पर खेलती है को मलाबा जो है वो इस टीम के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगे अगर बात की जाए यहाँ पर टीम काफी बढ़िया है मैं साथ अफरीका को सपोर्ट करूट करूंगा भाई मैं चाहूंगा कि यार हर बार थुरना ऑस्टिलिया टूर्मेंट को जीतेगी यहां मैं चाह यहां पर जो स्कूर बन रहा है वह काफी बहतर नदर मगर यह है कि स्पिन गेंद्बाजी ज्याया वह काफी इतर मुकाबले करते नदर आई जकर इस मुकाबले के अंदर तो यहां पर बल्लेबाज़ी के प्छले कुछ पिछ कहीं न कहीं यहां पर बल्लेबाजी के लिए अनुकूल है मैं बात करूं पिछले कुछ मुकाबलों की तो यहां पर इंडिया के खिलाफ बने थे और यहां पर साथ अवरेज देखा जाए तो दो मुकाबलों से कम से कम 300 300 तो मेरे हिसाब से आज भी एक सो साथ एक सो पैसर टन का स्कोर रह सकता है और इस मुकाबले के अंदर और साथ अफरीका को इस मुकाबले से बाहर किया जाए तो यहां से कम से कम 140 150 के अंदर अंदर जह है वह रोका जाए यहां पर यहां पर जैंक ऑस्टैलिया टीम को और टोटल को जैंक वह चैस किया जातर हैं तो क्या चैस कर पाएंगे वह यहां तो ब्ता दो है यहां पर जैसे कर रह रही है इस मुकाबले केंदर तो मुकाबला शुरू होने का समय जो है वो 6.30 बजे है भारते समय उनुसार अब से 10 मिनिट के बाद मुकाबला शुरू होगा उससे पहले मैं सभी भाईयों के मैसिज जो है वो ले रहा हूं अपने मेसिज करते रहेगा सवतरगे जीते की भाई भाई जी के विकास कुमार में मुश्किल है ना मुम्किन नहीं है मैं शुरू से कहता हूँ इंडियन टीम भी अगर सभी फानल मुकाला देखेंगे तो एक क्लोज मैच खिला था यहां पर काफी रण दे रहे हैं अगर यहां पर सवतरगे कम से कम रण पर रोकना रोक दे अस्ट्रेलिया को शायद यह टोटल को चेज कर सकती है मगर दिक्कत यह है सवतरगे के खेमे के पास आ सकती है अब देखना होगा स्थ अफ्रिका आज बेहतर क्रिक्किट खेल पाएगा प्रेशर को रणोग कर लेते हैं तो मुकाबले को आप जीत जातें तो यहां पर साथ अवरिका ने पिछले मुकाबले में बताया था इंग्लाइड के खिलाब भी जिस तरीके से लग रहा था कि शायद इंग्लाइड जो है आसानी से उस मुनाज को जी जाएगा वहां पर कम बैक किया शब्रम इसमाइल ने अब भूंगा खाका ने मैजिकल ओवर वह शिफ्ट हो गया है वह जीतकर फाइनल में पहुंचा है मगर टीम काफी अच्छी लग रही है बलेबाजी भी ठीक लग रही है आज देखना होगा किस तरीके से प्रदेशन रहेगा मेरी टीम साथ अवरिका यार ट्राफी जीते पहली बार फाइनल में आये हैं और ले के पास काफी राइनिट बैट्समैन है अगर मैं बात करो तो बैथमूनी को छोड़के जारता सारे बलेबाज जो हैं वह राइनिट बैलेबाज हैं तो मलाबा की जो गेंदबाजी वो शायद इंपक्ट कर सकती क्योंकि दाए हाथ के बलेबाजों सामने बहतरीन गेंद लेफ्ट आम और तर्फिन गेंदबाजी करते हैं और गेंद कहीं न कहीं टर्न भी होता उनका तो यहां पर अच्छी चोईस रहेंगे मलाबा टीम के लिए एशली गार्डनर को आज और टीम में रहते हैं चार्म बलेबाजी भी करते हैं प्लस और गेंदबाजी में उनके विकेट मिल भी रहा है अगली गेंदबाज अस्टेलिया की रहेंगी सा यहां पर मैं कहूंगा कि यहां पर सब्सक्राइब श्माइल जो हैं वह काफी चटका चुकी है स्टूनमेंट के अंदर तर्जमिन ब्रेट्स को रखें बेलकोल रखें बाई कहीं नहीं कहीं आप अन अच्छे का से रही हैं तो प्लस आपके लिए जो है बैटिंग नबर तीन पर लेजी करती है तो मेरे सबसे कप्तान के लिए आप लोड़ाट को रसकते हैं है वो काफी अच्छा बोलता और बड़े बैचिस की खिलाडी है लोड़ाट उनके बल्ले सर निकाशता है या फिर आप जो है मर्जम कैप को न सकते हैं आप पर कप्तान बल्लेबाजी में मगर देखा जाए तो एलीसा हीली ने पिछली बार भी अगर फाइनल की याद करूं तो अच्छी कास्ति बल्लेबाजी करतर नदर आएंगे एक बार स्ट्रीम को लाइक कर दीजेगा चलना को सबसकाइब कर दीजेगा मुकाबला बस कुछी देर में शुरू होगा यहां से अगर बात की जाए तो सिर्फ साथ मिनट के अंदर यह मुकाबला शुरू होगा जो भा दोज टीमों ने आज कोई भी चेंज नहीं कि है टीम में सेभी प्लेइंग 11 के सारे खिते सामने जो फ्लेइंग 11 दिख रही है वही सेम प्लेइंग कॉइनेशन जो है उतहारी प्लेंग कॉंबिनेशन है औस्टेलिया की बात कि जाए तो अलीसा हीली और बैथ मुनी जहें वह ओपन करेंगे नंबर तीन पर होंगे मैग लैनिंग नंबर चार पर होंगे आशली गादर नंबर पांच पर होंगे अलीसा पैरी नंबर 6 पर होंगी ग्रेस एरिस नंबर आट बिट्स हैं वह अच्छे फॉर्म में नजर आ रही है अगर इनका बल्ला बोलेगा तो साथ तरी का जो है एक अच्छी सिच्चेशन में आप नजर आएगा तो इनको भी टीम रखीए गा और लोला वलाट को भी दोलों को आप टीम में रख लीजेगा साथ में अगर बात की पर होंगे नेंदन्दी क्लार्क, नंबर साथ पर होंगे नाके बाउच, नंबर आठ पर होंगे शिचनल जाफता, नंबर नौप नौप नविन स्पाइल, नंबर दस पर यहां पर आप लुगगा खाका नंबर गयारा पर अनौकली को मलाबा जो है वो स्टीम के अंदर है देखना होगा आज किस तरीके से पताशन रहती है दों टीमों की प्लेंगान बता चुका हूँ आपको जिन्होंने स्ट्रीम को लाइक रही किया है स्ट्रीम को लाइक करिएगा और चैनल को चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा क्या आल है बाई बढ़िया गुलशन मिश्रा करिएगा सेटेट पर आइडी करने बहुत के सानब लिंक को क्लिक करिएगा सेट बैट के पेज़ जाईएगा वहाँ पर साइन अप का ऑप्षान को क्लिक करिएगा यूजर ने मोबाइल नमर डाली आपकी आपकी आईडी क्रेट हो जाएगी यहाँ पर मिनिमम मेंट से 10 र क्लिक करके जाके आईडी क्रेट करिएगा सेट बैट पर यहां पर सारे मुखवले लाइब भी दे सकते हैं आप टोटली एक्सचेंज है लॉसकर बुक्षट कर सकते हैं ट्रेड कर सकते हैं आप सेट बैट के साथ और ध्यार रखिएगा विड्रॉल जो है 15-20 मिंट के अंदर अज ही आएडी क्रेट करते हैं तो यहां से मुकाबला प्लेयर बस कुछी दिर के अंदर ग्राउंड के अंदर आ चुके हैं और मुझे लग रहा है जियां मुझे लग रहा है कि श्रद आज के इस मुकाबले के अंदर एक रोमांचक मैच जो है वो देखने को मिलेगा तो जुड़ जाईएगा जुड़ जाईएगा आज खेला हो काफी बढ़िया रहने के उमीद रहेगी आप देखना होगा आज के इस मुकाबले में क्या दोनों टीमें बहतर प्रशन करेंगे मेरे साब से साथ अच्छा खेलेगा क्राउंड सपोर्ट भी उनके साथ रहेगा ग्राउंड को जानते हैं अपने होम ग्राउंड के अंदर कुछ घ्राउंड के अधर रहे हैं और मेरी टीम यहां पर साथ अटेक करना होगा आज के इस मुकाबले के अंदर तो खेला हो बे या पेला हो बताएगा मगर मुकाबला जो है वह काफी बढ़िया रहने के बीदर यहां से अब प्लेयर जो है वह ग्राउंड के तरब करेंगे क्योंकि दो मिनिट बच्चे है मुकाबला शुरू होने में जुड़ जाईएगा और सिस्टाइल मुकाबला पूरे महिने चुनमेंट चला है और इस मुकाबले के अंदर क्या यहां से इस मुकाबले को साथ अफ्रीका जीत पाएगी सवाल यही है प्लेयर ग्राउ यहां पर दो सब्सक्राइब कर दीजेगा और मुकाबले के अंदर मुकाबले भी आजकल रोमांचक हो रहे हैं दो सब्सक्राइब काफी रोमांचक हुए है जो है वो इस मुकाबले को जीते जिन भाइयों ने स्ट्रीम को लाई कर दीजेगा और जिनने चल्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर दीजेगा चलिए यहां से खेल जो है वो कुछी देर में शुरू होने वाला है प्लेयर जो हैं वो ग्राउंड के अंदर आ चुक प्लेयर ग्राउंड के अंदर एंटर करना शुरू कर चुके हैं ऐस्ट्रेलिया एक बड़े स्कोर के तरफ बढ़ना चाहेगा चाहेगा एक बड़ा स्कोर जो है वो खड़ा किया जाए और टीम को आगे लेके जाए जाए और क्या लेके जाए पाएंगे वो देखना होगा चलिए यहाँ पर स्ट्रीम को शेर करते रहीगा चलनों सब्सक्राइब करते रहीगा इंज्वाइ करते रहीगा इस मुकाबले को ऑस्ट्रेलिया स्ट्रॉंग टीम है डिफेंडिंग चैंपेन है अगर साउथ अफरीका ने भी पिछले मुकाबले में इंग्लैंड को हराया है तो confidence जो है उनका भी काफियत तक boost रहेगा और आज एक अच्छा खासा खेला जो है देखने मुना जिया मलाबा को मलाबा को यहाँ पर जहाँ पर जो है गेंद बाजी दी गई है मलाबा केंद बाजी करना आएंगे अलीसा हीली जो है पहली गेंद खेलेंगे चलिए मुकाबला जो है वो शुरू हो रहा है लाइक और सब्सक्राइब करता है रुकन ने चीए लाइक और सब्सक्राइब और जुड़ जाएगा हमार साथ इस मुकाबले के अंदर मुकाबले में खेला हो वे भाया खेला जो है वो जबर्दस तरीके से चलेगा और मुझे तागी आज ऑस्ट्रिलियन टीम जो है हाओब करता है यह जो ही झाल करते है हाओब ज़ाब जुड़ झाल सब्सक्राइब करता है थाज़ ज़त्सक्राइब झाल, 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 झाल झाल, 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 झा झाल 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 करें लाँ प्रप्तस्टेने देले को घ्राएं प्राएंग। बप्ड़न कभंध बिलहीं कि उलगा हम मुया जनॉब। झाल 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 झाल